हेलो स्टुडेंट मैं डॉक्टर भरत कुमाद और हम लोग पढ़ रहे हैं वी ए फ़स्टियर के प्रेक्टिकल वी ए फ़स्टियर के प्रेक्टिकल में हम लोगों ने सिंपल इसकेल के अंतरगत एक अनफात एक लाख मापनी पर बनने वाले पैमाने को या मापनी को पढ़ लिया है और आज हम सिंपल इसकेल में ही दूसरा उधार्ड समयने का प्रयास करेंगे तो सबसे पहले तो हम यहां लिख लेते हैं साधर्ड मापनी या सिंपल इसकेल शिंपल इसकेल कोशन है एक अनफात 63,360 निरूपक भिन पर या प्रदर्शक भिन पर एक अनफा 33,360 प्रदर्शक भिन पर एक सरल मापनी की रचना कीजिए की जिस पर जिस पर चार मिल और छे फरलांग की दूरी पड़ी जा सके पड़ी जा सके एक कोशन दिया गया है कोशन में है एक अनफा 63,360 प्रदर्शक भिन या निरूपक भिन पर एक सरल मापनी की रचना कीजिए जिस पर चार मिल और छे फरलांग की दूरी पड़ी जा सके ये सिंपल स्केल का उधारण है सादर्ण मापनी का उधारण है इस से पहले आप लोग सादर्ण मापनी का एक उधारण समझ सके हैं जो मैंने आपको एक अनफात एक लाग की मापनी पर शमझाया था अब ये जो उधार है सिंपल स्केल का दूसरा बाला पहले हमने पढ़ाता एक उनफात एक लाग पर जो आरे पर पर पढ़ाता बो था किलोमीटर में और हम इसे ज्याद करेंगे यहां पर मील में तो वो हमने में MKS पद्दती के द्वारा और ये FPS में हम लोग इसे पढ़ेंगे तो सबसे पहले तो यहां देखेंगे कोशन में कि यह एक और यह त्रेशड है तीन सो साट तो सॉल्व इसको करेंगे कि एक इंच अब मैं आपको पहले बता चुका हूं कि यहां पर इंच सब्द कि यह हम कैसे पता लगाते हैं तो यहां कोशन में देखिए कोशन में वो कह रहा है कि चार मील और छे फल्लांग की दूरी पड़ी जा सकें तो मैंने जो आपको MKS और FPS जो पद्दती बताई थी उसमें मैंने आपको बताय था कि इंच जो सब्द होता है वो मील में आता है क्योंकि मैंने बताय था कि 12 इंच मिलकर के एक फिट को बनाते हैं तीन फिट मिलकर के गज को बनाते हैं 220 गज मिलकर के एक फल्लांग को बनाते हैं और 8 फल्लांग मिलकर के एक मील को बनाते हैं तो हमारी जो इंच होते हैं वो मील, फल्लांग, गज, इनमें आते हैं तो इस जैसे मानचित्र पर एक इंच की दूरी, तो यह जो एक इंच है, यह हमेशा मानचित्र पर होता है, जैसे कि आप question में देखेंगे, एक अनपा 36360, तो यह पहला जो एक इंच है, यह मानचित्र की दूरी है, बराबाद धरातल पर 63360, यह जो आप देख रहे हैं, हर की, यह 63360 यह कहा है, धरातल पर है, तो हम इसको ऐसे solve करेंगे, कि मानचित्र पर एक इंच की दूरी, और धरातल पर 63360 इंच की दूरी, यह हम ऐसे भी इसको लिख सकते हैं, कि एक इंच बराबर 63360, यह जो ऊपर का मानद दिया गया है, एक अनपा 36360, यह हमने यहां रख लिया, अप अब इसको इससे हम काटेंगे, तो आएगा एक मील, तो यानि कि एक इंच बराबर, एक मील, यानि एक इंच किसको प्रदर्शित कर रहा है, एक मील को, इसलिए छे इंच प्रदर्शित करेगा, छे गुणा एक बराबर, छे मील, कहने का मतलब यह है, कि आरेफ जो दिया गया है, वो एक अनपा 36360 इंच है, इस आरेफ के अनशार, यह जो दूरी है, वो मानचित्र के एक इंच को दिखा रही है, और यह जो दूरी, 33360 इंच को दिखा रही है, हम ऐसे भी इसको लिख सकते हैं, एक इंच बराबर, 33360 यह कोश्चन का जो आरेफ है, वो रख लेते हैं, बटे, नीचे वही संक्या आती है, जो कोश्चन पूछी आती है, ऐसे मील, तो एक मील में 33360 होते हैं, इसलिए हमने इसको यहां रख लिया, इसको इसको काटनेंगे तो आएगा एक मील, तो एक इंच बराबर एक मील, एक इंच किसको प्रदिस्त कर रहा है, एक मील को, तो इसलिए 6 इंच प्रदिस्त करेगा 6 मील को, अब आप यह कहेंगे कि यह सा 6 इंच कहां से आया, तो जैसे हमने किलोमिटर की मापनी में 15 सेंटिमिटर अपनी तरफ से माने थे, वैसे ही इंच की मापनी में 6 इंच हमें अपनी और से लेने पड़ते हैं, तो 6 इंच बराबर 6 मील, तो आपका यह आंसर आ गया, 6 इंच ब सबसे पहले 6 इंच की एक दूरी खीचेंगे स्केल से और एक एक इंची के 6 भाग करेंगे मैंने आपको बतायता कि यह जो 6 इंची की रेखा होगी उस पे आप एक एक इंची के 6 कॉलम कर लो बरावल एकोईल डिस्टेंस में फिर इसको आदा सेंटिमेटर उपर एक खड़ी रेखा इधर बना लो और एक इधर बना लो फिर इनको आपस में ऐसे मिला दो ऐसे आप चाहें तो इसके बीच में भी एक और रेखा ऐसे बना सकते हैं हम लोग पहला कॉलम छोड़के हमेशा जीरो लिखते हैं ये बाले मुख्य भाग कहलाते हैं और इनका जो छोटा भाग होता है ये गौड कहलाते हैं तो यहाँ जीरो एक दो तीन चार और पांच यहाँ आप लिखेंगे मील ये मील है इस साइड में अब मिल से छोटी का होती है फर्लांग होती है तो एक इंच के आपको इसमें 8 भाग करने है ये आपके skill में भी दिया गया है तो पहले बीच में निसान लगा लो फिर एक भाग इधर कर दो और एक इधर कर दो तो ये 2 दो के आपके भाग हो जाएंगे दो, चार, छे और आठ यहां आप लिख लिए फरलांग अब आप लोगों के मील की दूरी इस साइड में और फरलांग की दूरी इस साइड में आ गई यह गौड भाग हैं और यह आप लोगों के भुखे भाग हैं अब कोश्टन में कह क्या रहा है वो कोश्टन में वो कह रहा है कि चार मील और छे फललांग की दूरी पढ़िए तो मील की तरफ आ जाओ चार मील इस पर एक एरो लगा दो यह एरो लगा दिया हमने चार के उपर यह एरो एक इंची का ही होना चाहिए इस से बड़ा या छोटा नहीं तो चार पर लगा लो मील फललांग के दिने पढ़ बारा है छे तो दो चार छे छे की रेखा यह है यह यह यहां छे पर एक एरो बना दिया यह किन चूँचा फिर इनको आपस में ऐसे मिलाते हैं ऐसे यहां थोड़ा सा गेफ लग लेते हैं उसमें लिख देंगे आप चार मील छे फरलांग चार मील और छे फरलांग इसके बाद में यहां पर आप क्या करेंगे आर एफ लिखेंगे आर एफ एक अनुपात त्रेशट हजार तीन सो साट यह हल हो गया आपका सिंपल स्केल में सलमापनी में मील वाला कोशन तो हमें सलमापनी के दो कोशन करने हैं एक में से पहले आपको बता चुका हूँ किलोमिटर वाला और यह जो आपका कोशन है यह कोशन है सिंपल स्केल में मील वाला तो हम इस प्रकास से इसको क्या कर सकते हैं बना सकते हैं आप चाहे तो इसका इसकी शोड भी ले सकते हैं अब यह तो आपने बना लिया अब आप क्या करेंगे कि जब आप फाइल की पीज पर बनाएंगे तो मैं आपको थोड़ा बता देता हूं कि आपकी जो file होगी एक तो lining वाले page होते है और एक हुदर drawing वाले page तो मानकी चलो कि ये वाला drawing का page है इस side में आपका line का page है ये line वाला page है और ये आपका drawing का page है तो हमेशा मापनी का जब हम लोग skill बनाते हैं तो question तो इधर आना चाहिए यह question आपका आगया जैसे एक अनपा, 36360 मापनी यह लिखने का काम यहाँ हो गया और यहाँ आपको ने इसी को यहाँ solve कर दिया इसी की just सामने drawing की seat होगी जहाँ पर आप मापनी बनाएंगे तो सबसे पहले मापनी बनाएंगे समय उपर लिख लो simple scale seat में यहाँ पर मापनी बन जाएगी नीचे की side में यहाँ पर आप मापनी बना दोगे और इस प्रकाश से इसको यहाँ दिखा दोगे और यहाँ पर यहाँ फरलांग दिखा दोगे आप और यहाँ पर लिख दोगे एक अनपा 63,360 आर एफ तो कहने का मतलब यह है कि जब हम कोई पहमाना या मापनी पर बनाते हैं तो उसके लिए हमेशा लाइनिंग वाले पेज के सामने ही question solve करना पड़ता है जैसा कि आप इस फाइल में देखो कि यहाँ पर यह जो फाइल दे गई है यहाँ पर यह question यहाँ solve हो रहा है लाइनिंग वाले पेजों में उसी के जश्ट सामने यह skill बना हुआ है simple skill और यहाँ पर यह आरेक या skill बना हुआ है इसने 6 इंच की रेखा ली है एक एक इंची column लिए है और यहाँ एक एक इंची बाट की इसको बनाया है और यहाँ RF लिखा हुआ है तो जब आप इस फाइल को बनाएंगे तो सबसे पहले आप pencil से इसको बनाएंगे pencil से बनाने के बाद मैं मुझे चेक कराएंगे और जब मैं इस पे चेक कर दूँगा, साइन कर दूँगा, उसके बाद में आपको इस पर पाइलेट पेन गुमाना है, ठीक है, पाइलेट पेन का काम हम बाद में करेंगे, तो इस प्रेकास से आप थोड़ा सफाई से काम करेंगे, और ये simple skill ये बड़े वाले से लिखा हुआ, इस से छोटा और आता है, ये extension skill आप छोटे वाले से भी इसको लिख सकते हैं, तो ये हो गए हमारे दोनों की दोनों सल मापनी, simple skill, और next class में हम लोग पढ़ेंगे तुलनातक मापनी के बारे में, thank you.